अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बढ़िया होंगे, बेहतर होंगे। आप देख रहे हैं Chicken Makhani Handi या मुर्ग मखनी ग्रेवी रेसिपी। वाकई में इसकी ग्रेवी इतनी मज़े की बनती है, बहुत ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होती है। मेरी फैमिली वाले को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि इसमें मैंने कई चीज़ें ऐसी एक्स्ट्रा ऐड की हैं जिससे कि जो हमारी ग्रेवी है वो और ज़्यादा अच्छी बने, बिल्कुल मखमली ग्रेवी बने और स्वाद में इजाफा हो। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखना। चलो करते हैं तैयारी। सबसे पहले तो यहाँ पर मेन है इसका मसाला तैयार करना। आपको जो पिसे हुए जो मसाले होते हैं वो ऐड नहीं करने इस रेसिपी में, आपको लेने हैं खड़े मसाले। मैंने यहाँ पर दो चम्मच धनिया लिया साबुत, एक चम्मच मैंने जीरा लिया है, मैंने यहाँ पर आठ नौ ली हैं लाल मिर्च, ठीक है, और एक चम्मच मैंने ली है काली मिर्च, चार पांच मैंने इसमें ली है हरी इलायची, ठीक है। तो इसमें मैं और मिर्च मसाला ऐड नहीं करूँगी, आपको खड़ा मसाला ही इसमें ऐड करना है। इनको आपको थोड़ा सा भून लेना है, रोस्ट कर लेना, फिर इनको अच्छे से पीस कर पाउडर बना लेना है। पाउडर को थोड़ा सा दरदरा रख लेना, ज़्यादा अच्छा रहेगा, जैसे भी आप चाहें तो पीस लेना। मैंने एक भगोने लिए, उसमें मैंने दो चम्मच लिया है तेल और मैंने टू स्पून इसमें ली है घी, यानी देसी घी लिया है मैंने। उसके बाद जब घी तेल हमारा गर्म हो जाए तो मैंने यहाँ पर तीन चार प्याज हैं उनका मैंने पेस्ट बना लिया, तो उसको आपको भूनना है। अब इसमें मैंने कोई तड़का नहीं दिया, जीरा नहीं डाला, कुछ नहीं डाला, मैंने डायरेक्ट प्याज को इसमें भूना है। तो आपको सबसे पहले इसमें प्याज को भूनना है। प्याज को तब तक भूनना है कि जब तक कि ये थोड़ा गोल्डन कलर इसका नहीं हो जाए, ठीक है। इसका जो प्याज जो पानी छोड़ती है वो जल जाए और इसका कलर अच्छा गोल्डन कलर आ जाए, तब तक आपको प्याज को भूनना है। क्योंकि जब प्याज का मसाला अगर कच्चा रह जाता है ना तो फिर वो अच्छा टेस्ट नहीं आता। उसके बाद मैंने यहाँ पर डेढ़ किलो चिकन लिया है, उसको मैंने ऐड कर दिया। इसको आपको तब तक भूनना है जब तक ये ऑफ वाइट नहीं हो जाए। ऑफ वाइट होने तक इसको आपको पकाना है। थोड़ा सा जो इसका कलर है वो चेंज हो जाएगा, वाइट वाइट जैसा हो जाएगा, ठीक है। इसको हल्के हाथ से चलाते हुए आपको अच्छे से जो हमारा प्याज और तेल है, घी है, उसमें ये अच्छे से मिला लेना है आपको। आपको क्या करना है कि जो अदरक लहसुन ये चीज़ें हम बाद में डालेंगे, पहले नहीं डालेंगे, क्योंकि पहले डालने से क्या है कि खुशबू इतनी अच्छी नहीं रहती। इसके बाद फिर मैंने क्या किया कि यहाँ पर मैंने टेस्ट अकॉर्डिंग कह लो या फिर टू स्पून मैंने यहाँ पर मुझे जितने नीड है मेरी जितनी बड़ी स्पून है तो टू टू स्पून मैंने इसमें नमक ऐड कर लिया। उसके बाद फिर आपको डालना है इसमें मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, दो गांठें मैंने लहसुन की थी उनको मैंने छील के और तीन चार मैंने हरी मिर्च लिए, उनका पेस्ट बना लिया। फिर इसको आपको आप इसमें अच्छे से मिला लेना है। अब इसको हल्के हाथ से चलाते हुए इसको पकने के लिए रख देना है। आपको I think दस बारह मिनट के लिए इसको रख देना है मीडियम फ्लेम करके, जब तक कि ये जो हमारी जो चिकन है ये सत्तर से सत्तर अस्सी परसेंट पक नहीं जाए, यानी कि सॉफ्ट हो जाए, तब तक इसको आपको पकाना है। तोड़ के देख लेना, टूटने लगे तब तक आपको इसको पकाना है, ठीक है। तो इसको आप चलाते हुए थोड़ा सा और चला लेते हैं और ये देखिए मेरा चिकन यहाँ पर गल गया और बहुत अच्छे से यहाँ पर जो पीस हैं वो सॉफ्ट हो गई। इसके बाद आपको क्या कि जो हमने मसाले को भुना था, खड़े मसाले को, उनका पाउडर बनाया। अब उस पाउडर को इसमें ऐड करना है। ये मैंने जो मसाला पीस के रखा वो मैंने इसमें ऐड कर लिया, ठीक है। तो इस मसाले को ऐड करने के बाद के मतलब जैसे मसाला ऐड किया उसी के साथ मैंने इसमें एक कप कह लो या एक छोटे कटोरी मैंने दही ले ली और दही को इसमें ऐड कर लिया। जैसे मसाला डालेंगे तभी आपको दही ऐड करनी है। अब इसको हल्के हाथ से चलाते हुए इन सब मसाले को मिक्स कर लेना है और फिर इसको पकने के लिए थोड़ी देर छोड़ देना है। ये देखो साइड में ऑयल कितना अच्छे से रिलीज़ हो गया। एक तो मलाई भी मैंने डाली तो वो भी थोड़ा सा घी छोड़ती है और जो हमारा ऑयल है वो भी अच्छे से यहाँ पर रिलीज़ हो गया, यानी कि मसाले ने जो तेल है वो छोड़ दिया। तो इसका मतलब ये है कि और हमें इसको और पकाना है थोड़ी देर के लिए, जो हमने दही डाली है वो अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर दो तीन मिनट के लिए फिर ढककर मैंने यहाँ पर पका लिया। तो ये देखिए बहुत अच्छे से पककर यहाँ पर तैयार हो गया। इसके बाद क्या करना है कि मैंने यहाँ पर थोड़ी सी मलाई ली है। मलाई मैंने दो तीन मतलब टेप दो तीन स्पून है ना, दो तीन चम्मच मैंने मलाई ली, उसमें थोड़ा सा दूध डालकर अच्छे से पेस्ट बनाकर वो ऐड कर लिया। और यहाँ पर मैंने एक कप काजू पेस्ट तैयार किया है। यहाँ पर मैंने काजू लिया है और सच बताओ तो इसमें थोड़ा सा मैंने दो चम्मच जो नारियल बुरादा होता है ना, वो भी मैंने इसमें ऐड कर लिया था और अच्छा सा मैंने यहाँ पर पेस्ट बना लिया। एक कप या एक छोटी कटोरी जितना यहाँ पर ये बना लिया। तो ये सारे मसाले को अच्छे से आप भून, अब ये इतना जो इसकी ग्रेवी ना इतनी मखमली और इतनी स्वादिष्ट बनेगी ना, बहुत अच्छी बनेगी और खाने में बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है ये रेसिपी। क्योंकि एक बार मैं कह रही हूँ ना, एक बार ये रेसिपी बनाएंगे तो फिर आप बार बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करेंगे, क्योंकि खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो अब इसको और थोड़ी देर के लिए रख देते हैं पकने के लिए। जो हमने जितने भी इसमें मसाले डाले, जितने भी हमने इसमें मलाई और पेस्ट बना के डाले काजू का, वो अच्छे से यहाँ पर पक जाएं। उसके बाद मैंने एक चम्मच कसूरी मेथी ली, उनको मैंने थोड़ा रोस्ट करके उसको ऐसे हाथ से रब करके वो डाल दिया। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर गरम मसाला, वो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया। गरम मसाला भी मेरा होममेड है, वो मैंने पीस के रख रखा है, क्योंकि जो हम होममेड गरम मसाला बन, बनाते हैं उसकी खुशबू बहुत ज़्यादा आती है। अब इसको फिर से आपको दो तीन मिनट के लिए ढक देना है और इसको पकने देना है। तब तक मैं थोड़ा सा और चीज़ों की तैयारी करती हूँ। एक कढ़ाई लेनी है, उसको गर्म करना है, उसमें थोड़ा सा घी ले लेना है। यहाँ पर मैंने दो टमाटर, एक शिमला मिर्च, थोड़े से मैंने अदरक के स्लाइस लिए और दो तीन मैंने हरी मिर्च लिए। अब कढ़ाई में आपको थोड़ा सा लेना है, एक चम्मच जितना घी लेना है, उसको गर्म कर लेना है और उसमें जब वो गर्म हो जाए तो फिर आपको जो हमारे टमाटर है, शिमला मिर्च है और यहाँ पर मैंने अदरक के वो स्लाइस पतली पतली वो कट कर रखी और ये आपकी हो गई हरी मिर्च। इन सबको आपको भून लेना है, इनको अच्छे से भून लेना है। अच्छे से मीन्स ऐसा नहीं कि बिल्कुल आपको गला लेना है इनको, मतलब सॉफ्ट हो जाए तब तक इनको भूनना है। ये ऑप्शनल है, आप ऐड करना चाहें तो कर लेना, नहीं तो स्किप कर देना। जो हमारी सब्ज़ी वहाँ पे बनी है ना वो ही एकदम परफेक्ट है, बट थोड़ा सा और एक्स्ट्रा लुक देने के लिए ये सारी चीज़ें मैंने इसमें भून ली हैं, ठीक है। तो वो सॉफ्ट हो गई। अब क्या करना है कि ये मैंने सब्ज़ी मेरी वहाँ पे पक गई तो उसमें मैंने यहाँ पर ये ऐड कर लिया। उसी के साथ मैंने यहाँ पर फ्रेश धनिया इसमें ऐड कर लिया और इनको हल्के हाथ से चलाते हुए इनको आपको इसमें ऐड कर लेना है। वाकई में ये रेसिपी इतनी ज़्यादा डिलीशियस और यम्मी है और वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो ज़रूर कर देना। और लाइक तो आपने कर दिया होगा, अगर यहाँ तक आए तो मुझे पता है कि आपको वीडियो अच्छी ज़रूर लगी होगी। फिर क्या करते हैं कि चलो एक बाउल लेते हैं और इसमें हम इसको थोड़ा सा निकालते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि जब थोड़ा सा ये ठंडा हुआ तब मैंने एक लिया है बाउल, ठीक है, और उसमें इसको निकाल लेना है, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि आपको वीडियो को लाइक करना है। पहले भी मैंने बोल दिया, एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ। वीडियो को आपने लाइक करना है, आपको वीडियो को शेयर करना है, आपको वीडियो को सब्सक्राइब नहीं, चैनल को, वीडियो को नहीं, चैनल को सब्सक्राइब करना है। और ऐसी रेसिपी देखने के लिए Behna yeh kaise karun मेरा चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फुल वॉच किया करो, इसकी बिल्कुल भी ना किया करो, जिससे कि जो हम मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का हमें भी थोड़ा सा पॉजिटिव फल मिल जाए। Thank you for watching my video.